Hey everyone, आज मैं फिल लेग आई हूँ आपके लिए एक new DIY जहाँ पर मैं आपके साथ में शेर करने वाली हूँ wall hanging की DIY और इसके लिए मैं यूज करने वाली हूँ घर में पड़े हुए bangles का So friends, I hope आप लोगों को DIY पसंद आएगी और अगर पसंद आए तो प्लीज इसे like और share जरूर करना तो चलिए आज की DIY को start करते हैं So friends, आज की DIY में मैं यूज करने वाली हूँ ये bangles, आप bangles कोई भी यूज कर सकते हैं like steel या फिर आप aluminum की भी यूज कर सकते हैं साथ ही यूज करने वाली हूँ एक net cloth जो की आप किसी भी color का choose कर सकते हैं most of leaf आप pink या फिर yellow यूज करना जो की बहुत ही सुन्दा लगता है और उसे आपको round या फिर square shape में cut कर लेना पर ध्यान ड़कना की net cloth का size, bangles की size से कम से कम थोड़ा बड़ा होना चाहे उसके बाद में इसे बीचो बीच इस तरह से thread की हेल से tie कर लेना है और extra cloth को आपको scissor से cut कर लेना है उसके बाद में आपकी जो bangles होगी कुछ इस तरह से दिखेगी और इसी तरह से आपको सारे bangles पे net cloth को tie कर लेना है और मैंने इसी तरह से कम 25 bangles को tie कर लिया है टोड़े से वाइट मोती आराउं 15 से 20 उसके बाद में आपको वापस पॉम-पॉम को इसके अंदर डालना है और फिर उसके बाद वापस से आपको बैंगल इसको टाई कर लेना है और इसी तरह से आपको इस वॉल हैंगिंग की स्ट्रींग को रेडी करना है साथ मैं आप उप तो फ्रेंस है ना बहुत ही एजी सा DIY जिसे आप बहुत ही आसानी से घर में बना सकते हैं और इसी तरह से आप किसी भी कॉर्णर या अपने में डोर या फिर सेंटर डोर को डेकरोईट करने के लिए इन वाल हैंगिंग का इस्थमाल कर सकते हैं अपकमिंग फेस्टिवल के लिए तो फ्रेंस आई होप आप लोगों कोई DIY पसंद आई होगी और अगर पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करना तो फ्रेंस बाबाइन टेक क्यार मिलतें नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइन टेक क्यार बाइ